इस इक्षा कोस बेफ साइट पर इसकूल का किस परकार से रजिस्टेशन करें और इसका किस परकार से आप प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं के बारे में मैं आज किस वीडियो में आपको step by step process बताने वाला हूं इस इक्षा कोस के टुटेरियल वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को सब्स्राइब कर सकते हैं और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं नवश्कार महरी संकर आप देख रहे हैं TRT in Hindi YouTube चैनल सबसे पहले आप अपने mobile या computer में e-sikha course.br.gov.in website को विजिट कर लेनी है विजिट करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले website पे मिलता है select user type यहाँ पे आपको option में जाते है teacher, school, officials, TE, TEI यहाँ पे आपको school registration करने के लिए school को select करना है फिर यहाँ पर देखिए आपको मिलता school का Udice code डर्ज कर देना है फिर यहाँ पे आपको password डर्ज करना है सबसे पहले यहाँ पे आप लोग समझ लिजिए कि password जो है आपको BRC की तरफ से मिल जाता है जो भी password आपको temporary password मिला होगा वो temporary password आप यहाँ पे दर्ज करेंगे नीचे जो math का problem आपको show कराई 6 multiply 6 जितना होगा वो multiply करके आप यहाँ पर लिख देंगे और sign in पर click करेंगे sign in पर click करने के बाद यहाँ पे आपको new password और confirm password का एक option देखने को मिलेगा तो आप अपने विद्याले के लिए एक नया password खुद से बना सकते हैं password जो आप बनाएंगे उस password में आपको आपका नाम या किसी भी चीज़ का आप जो capital या small letter का परियोग कर सकते हैं उसमें आप symbol लगा सकते हैं और number का भी आप परियोग कर सकते हैं इसके बाद दो बार password दर्ज करने के बाद फिर से आपको math problem को solve करना है और यहाँ पे update पर किलिक कर देना है अब आपका password अपडेट हो जाएगा तो फिर से यहाँ पे आपको select user type में school को select कर लेना है इसकूल यूडाइ स्कूर्ड को दर्ज करना है नया जो password आपने बनाया उस password को दर्ज करके math problem को solve करते हुए sign in पर किलिक कर देना है sign in करने के बाद यहाँ पे आप इसकूल के dashboard पे चले आएंगे इस dashboard पे आप देखेंगे कि बिद्याले की monitoring के लिए बहुत सारी सुविधायें बनाई गई है जिसे कि मैं यहाँ पे हलके में आपको बता देता हूँ school का option मिलता है तो जिसमें कि आप अपने school का profile या school की registration कर सकते है second मिलता है याप टीचर तो यहाँ पर आप अपने school के teacher की profile देख सकते हैं teacher के profile को update कर सकते हैं फिर यहाँ पर आपको मिलता है grievience तो grievience में आपको अगर कि अपने विद्याले के बारे में या इस website के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप वो जानकारी प्राप्त कर सकते हैं बालपंजी का संधरन भी अब online होगा MDM की जो भी सारी report आप देते हैं वो भी यहाँ पर आप online दर्ज कर सकते हैं student की जो भी सारी उपस्तिती होती है वो भी आप यहाँ पर online दर्ज करेंगे manage holiday में आप देख सकते हैं कि किस दिन विद्याले के अपकास है और किस दिन आपको अपकास लेना है leave का option आपको मिल जाता है जो आप पिद्याले में छुटी लेने के लिए आवेदन देते हैं वो आपको आवेदन अब online देना होगा इसके साथ साथ यहाँ पर बहुत सारी options है इन सारे options के बारे में मैं एक एक करके आपको बताऊंगा फिलाल इस वीडियो भी हम लोग बात करते कि स्कूल का रजिस्टेशन किस प्रकार से करना है यहाँ पर आपको स्कूल वाले option पर क्लिक कर देना है यह जो पूर network connection आता यह कुछ website की गरवरी आप इस पर ध्यान नहीं दे अब यहाँ पर देखिए आपको मिलता स्कूल रजिस्टेशन, library attendance, habitation master और daily activity report तो यहाँ पर आपको सबसे पहले स्कूल रजिस्टेशन पर क्लिक कर देना है अब यहाँ पर आप देखेंगे आपके विद्याले की जो sectionic verse है, परिचालन इस्थिती है, जीला, परखन और संकूल यह automatic पहले से फिल रहेगा अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि यह सारी details कहां से आती है जब आपने अपने विद्याले के UDICE को form को fill up किया होगा online, तो यहाँ से और Megasoft से यह सारी जानकारी यहाँ पर online update है पहले से इस्कूल का code कर रहा है तो इस्कूल का UDICE code आप यहाँ पर दर्ज कर देंगे, UDICE code आपको यहाँ पर दर्ज करने के बाद, यहाँ पर आपको मिलता है management या प्रबंधन आप इस पर click करेंगे, click करने के बाद यहाँ पर देखिए Department of Education को आपको select करना है, विद्याले की स्रे देखेंगे आपके विद्याले की सारी details यहाँ पर चली आती है, यहाँ पर देख लिए एक चीज़ आपको मिलता है pending at school, यानि कि आपकी जो profile है अभी update नहीं हुई है, यह विद्याले अस्तर पर भी pending है, यहाँ पर आपको गती बीदी के नीचे edit का उस पर मिलता है, आप पर किलिक करेंगे, किलिक करने के बाद यहाँ पर देख लिए, मैंने बहुत सारी चीज़े पहले से feel करके रखी, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, यह जो आपका विद्याले का यूडाय स्कॉर्ड है, या विद्याले का जो दे पर देख लिए, फिर यहाँ पर संस्दिय चेत्र को आपको select कर लेना है, पेज को नीचे करना है, यहाँ पर आपको एड्रेस में अपना विद्याले का पूरा एड्रेस फिल कर देना, जिसमें की add, post, police station और district आपका यहाँ पर दिखाए पड़े, इसके बाद यहाँ पर द करना है, और हिंदी को सिर्फ enable कर देना, तो यहाँ पर आपका हिंदी आ जाएगा, फिर यहाँ पर काता है भासा का माध्यम, यहाँ पर भी आपको हिंदी को select कर लेना है, फिर यहाँ पर काता है कस्तुरवा गांधी बाली का विद्याले केंद्र, आपके विद्याले के लिए बिद्याले का email ID बनवाया गया है सबी विद्याले के लिए लोगों ने भी बनाए होगा तो अपने बिद्याले का email डिये वो आप यहाँ पर दर्च करेंगे तो यहां पर आपको क्लिक करके यहाँ पर एक्टिंग है टीचर या असिस्टेंट हैड टीचर दो तो चीज आपको मिल जाता है अगर असल में वह पर्मानेंट है तो आप एक्टिंग को करेंगे लेकिन कोई अगर परभारी प्रज़ना अध्यापक है तो वह असिस्टेंट हैड मॉस्टर या भाइस प्रिस्पल को करेंगे पर यहां पर नाम दर्ज करना है उनका मवाइल नम फाइल अपडेट कर सकते हैं यहां पर देखिए और भी सारी चीज़ें है जिसे की लाइब्रेडी एटेंटेंस का ऑप्शन आपको मिल जाता है यह भी आप यहां पर एड कर सकते हैं पर यह तकी जो डेली एक्टिविटी रिपोर्ट है आप वह भी यह पर एपर एप्रू यानि कि यह जो approval है यह SM के दुवारा होगी जिसे कि शिख्षकों ने अपना attendance बनाया तो कितरे सिख्षक आपके विद्याले में उपस्ती तो यह सारी attendance को आप यहाँ पढ़ा करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आप लोग अपने विद्याले का नया password जेनरेट कर सकते हैं प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं और इसकूल का registration कर सकते हैं उमिद करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना बि अरने बाद